हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संतोष हांडे आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मेडिसिन जिससे आप परिचित भी होंगे, और वो है जायफल। जायफल यानी कि Nux Moschata. जी हाँ, हमारी ये जो Nux Moschata है वो जायफल से बनती है, जिसे नटमैग भी कहा जाता है। और इसका जो विभिन्न प्रकार के यूजेस हैं, जैसे कि आप घरों में यूज़ करते हैं तो वो आप जानते ही होंगे। जैसे पहले के ज़माने में बच्चों को इसको घिस कर इसकी घुट्टी पिलाई जाती थी ताकि उनमें जो इंडाइजेशन पर्टिकुलरली गैसेस के रूप में होता था उससे उन्हें राहत मिल सके। तो इसी तरह के कई इंटरेस्टिंग यूज़ हैं Nux Moschata के जो होम्योपैथी में यूज़ किए जाते हैं, तो इसके बारे में जानते हैं। यदि आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक ज़रूर से देखिए ताकि आप इससे विभिन्न प्रकार के यूजेस से परिचित हो सके। Nux Moschata को जायफल के रूप में हमारे यहाँ बहुत पुराने समय से यूज़ किया जाता रहा है और इसके कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे ये एंटी बैक्टीरियल होता है, जैसे कि इसे जो मुंह में से बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन की बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से जो स्मेल आती है यानी बैड ब्रेथ में इस्तेमाल किया जाता है। ये एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है और डाइजेशन से रिलेटेड बहुत सारी समस्याएं, विशेषकर गैसेस से रिलेटेड समस्याओं में इसका इस्तेमाल बच्चों में भी किया जाता है और बड़ों में भी किया जाता है। जो इंडियन डिशेस हैं उनको बहुत एरोमेटिक बनाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और होम्योपैथिक यूजेस उसके बारे में जानते हैं। चलिए पहले सिम्टम के रूप में देखते हैं कि ये कैसे लोगों के लिए सूटेबल है या किन रोगों में इस्तेमाल की जाती है। ये विशेष रूप से महिलाओं तथा बच्चों में इसका इस्तेमाल किया जाता है और ओल्ड एज में भी। और महिलाओं में विशेष रूप से प्रेग्नेंट फीमेल्स में यदि वो इंडाइजेशन से सफ़र कर रही हों, उनके पेट में बहुत ज़्यादा गैसेस का एक्यूमुलेशन हो। बच्चों के केसेस में भी आप जानते हैं कि जब गैसेस बहुत ज़्यादा हो जाती हैं उनको पेट दर्द होता है, जिसे हम फ्लैटुलेंट कोलिक कहते हैं, तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये रूमेटिक अफेक्शंस में भी इस्तेमाल की जाती है। हृदय के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन है। इवन कई बार ये बहुत सारे मेंटल सिम्टम्स में दिया जाता है। ऐसे लोग जो कि हिस्टेरिकल होते हैं, नर्वस होते हैं, उनका मूड स्टेबलाइज्ड नहीं होता, कभी रोते हैं या मूड उनका उदासीन हो जाता है और अगले ही पल अगर वो बहुत उत्साहित हो जाते हैं, अच्छा मूड हो जाता है। तो ये चेंज इन मूड जो होता है, जैसे कि हिस्टेरिकल पर्सन्स होते हैं, उनमें इसका इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये सुटेबिलिटी है कि किस तरह के लोगों के लिए ज़्यादा सुटेबल मेडिसिन है। दूसरे सिम्टम के रूप में देख लेते हैं, इस मेडिसिन में ड्राइनेस यानी सूखापन बहुत ही इम्पॉर्टेंट सिम्टम के रूप में पाया जाता है। कैंट कहते हैं ड्राइनेस इसका एक इम्पॉर्टेंट की नोट है। तो सूखापन कहाँ कहाँ पर पाया जाता है? अगर आप म्यूकस मेम्ब्रेन देखें तो वो सूखी दिखाई देगी। स्किन में भी बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होती है। तो चलिए देख लेते हैं कि ड्राइनेस कहाँ कहाँ पर देखने को मिलती है। आँखों में जो है वो पेशेंट बताता है कि उसकी आँखों में बहुत ज़्यादा सूखापन महसूस हो रहा है, इवन उसे अपनी आंखें बंद भी करते नहीं बन रही हैं। तो ये ड्राइनेस ऑफ आइज़ के लिए एक विशेष मेडिसिन है। Dryness of mucous membrane of mouth, यानी माउथ में, मुंह में जो है वो बहुत ज़्यादा ड्राइनेस पाई जाती है। इतनी ज़्यादा ड्राइनेस पाई जाती है कि उसकी जो टंग यानी जीभ होती है वो तालू पर चिपक जाती है और मुंह में अत्यधिक सूखापन लगता है। तो ये माउथ का बहुत ही इम्पोर्टेंट सिम्टम है और कई बार इस सिम्टम के आधार पर हम इस मेडिसिन का देने का डिसीजन करते हैं। एक और इंटरेस्टिंग बात है कि जब नटमेग जायफल को ज़्यादा मात्रा में खा लिया जाता है तो भी ये मुंह का सूखापन प्रोड्यूस करता है। और विशेष रूप से बात यह है कि सूखापन तो रहता ही है, लेकिन इसके बावजूद भी पेशेंट को थर्स्ट नहीं होती, यानी प्यास नहीं लगती। तो है ना ये स्ट्रेंज फीचर कि अत्यधिक मुंह में सूखापन लेकिन प्यास बिल्कुल भी नहीं है। तीसरे तरह की ड्राइनेस देख लेते हैं, जो उसके स्किन होती है, त्वचा होती है, उसमें अत्यधिक रूखापन पाया जाता है। इवन ये रूखापन इतना ज़्यादा होता है कि इसमें क्रैक्स पड़ जाते हैं और उसमें से खून भी आने लगता है। तो dryness of mucous membrane and skin ये इस मेडिसिन का महत्वपूर्ण लक्षण है जिसके आधार पर हम इसको देते हैं। तीसरा सिम्टम देख लेते हैं और वो है नींद से। इसमें मेडिसिन में पेशेंट को जो है वो अत्यधिक नींद आती है, यानी ड्राउजीनेस रहती है, यानी कि स्लीपीनेस रहती है। जब देखो उसको जहाँ मौका मिलेगा तो उसे ऐसा लगता है कि वो लेट जाए और सो जाए। और ये नींद भी कैसी होती है कि बहुत गहरी नींद पेशेंट को आती है। कई बार ऐसा लगता है कि पेशेंट ना मूव कर रहा है, चुपचाप लेटा हुआ है और उसको उठाने पर उठ नहीं रहा है। तो ये एक विशेष लक्षण है और ये जो ड्राउजीनेस होती है इसके विभिन्न प्रकार के लक्षणों के साथ पाई जाती है। जैसे अगर उसको इंडाइजेशन हो गया है लेकिन साथ में ड्राउजीनेस यानी नींद बहुत ज़्यादा है, उसको इवन फीवर आया है तो भी ड्राउजीनेस ज़्यादा है, जोड़ों में दर्द है तो भी ड्राउजीनेस उसके साथ एसोसिएटेड है। तो ये drowsiness is a very very important feature of Nux Moschata. Next symptom की तरफ चलते हैं और इसमें देखा जाता है इंक्लिनेशन टू फेंट, यानी कि बेहोश होने की टेंडेंसी, कि अचानक से पेशेंट ऐसा लगता है कि बेहोश हो गया है। ये बेसिकली एक तरह की कंडीशन जिसे हम लाइपोथाइमिया या फिर सिंकोप कहते हैं, जिसमें ब्रेन तक ऑक्सीजन प्रॉपर रूप में नहीं पहुंच पाती या ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं हो पाती, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की डिफिशेंसी हो जाती है। तो उस सिचुएशन में Nux Moschata का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। This tendency to faint, inclination to faint, बार बार बेहोश होने की टेंडेंसी अगर किसी व्यक्ति में पाई जाती है और उसका रीज़न हाइपोटेंशन है, यानी लो ब्लड प्रेशर या किसी वजह से ब्रेन तक में प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रही है, तो वहाँ पर Nux Moschata का इस्तेमाल बिल्कुल किया जा सकता है। पांचवें सिम्टम की तरफ देख चलते हैं और ये है गैस्ट्रिक कंप्लेंट्स। ये जो मेडिसिन है वो विभिन्न प्रकार की गैस्ट्रिक कंप्लेंट्स में इस्तेमाल की जाती है, जिसे कि हम फ्लैटुलेंट डिस्पेप्सिया कहते हैं, जहाँ पेशेंट कंप्लेन करता है कि उसको बहुत ज़्यादा गैसेस होती हैं, इनॉर्मस गैसेस, यानी कि वो डिस्क्राइब नहीं कर पाता, उसका पेट थोड़ा सा खाने के बाद में भी बहुत ज़्यादा फूल जाता है। तो enormous distension of stomach after a small meal, ये Nux Moschata का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि जो प्रेग्नेंट फीमेल्स हैं उनमें भी अगर इस तरह की गैस्ट्रिक डिस्टेंशन की टेंडेंसी पाई जा रही है और जिसकी वजह से वह प्रॉपर तरीके से सांस नहीं ले पाती हैं और बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, अनईजीनेस होती है, तो वहाँ पर Nux Moschata का इस्तेमाल करिए, बिल्कुल फ़ायदा देगा। इसकी थर्टी पोटेंसी का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो gastric complaints of pregnant females, of females, of old aged person. आपने देखा होगा कई बार ओल्ड एज के लोग होते हैं और उनमें गैसेस का एक्यूमुलेशन बहुत ज़्यादा होता है, तो वहाँ पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरे सिम्टम्स के साथ भी आप मैचिंग कर लीजिए कि उनके माउथ में ड्राइनेस है, बैड स्मेल है, उनको प्यास नहीं लग रही, उनको नींद ज़्यादा आ रही है, तो ये सारी सिचुएशंस में आ, के साथ में अगर ओल्ड एज में गैस्ट्रिक डिस्टेंशन बहुत ज़्यादा हो रहा है तो वहाँ पर इस मेडिसिन का इस्तेमाल करिए, थर्टी पोटेंसी में इस्तेमाल करिए, भी बिल्कुल फ़ायदा करेगा। तो देखा आपने, ये पांच बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट सिम्टम है। एक और इंटरेस्टिंग फीचर आप लोगों को बताते हैं याद रखने के लिए। अगर आपको Nux Moschata को याद रखना है और तो इसके साथ साथ में पांच नेस याद रख लीजिए, जैसे कि drowsiness, coldness, over sensitiveness, thirstlessness और साथ में ड्राउजीनेस। तो ये जब पांच नेस आप लगा के देखेंगे तो ये जो है Nux Moschata के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट डायरेक्शन हो सकता है, जिसके आधार पर आप यदि मेडिसिन देंगे तो डेफिनेटली ये फ़ायदा आपको देगी। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और यदि आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर ज़रूर से प्रेस करिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मुझसे कांटेक्ट करने के आपके पास अलग-अलग तरीके हैं। आप कमेंट बॉक्स में जाके अपना कोई भी क्वेश्चन पूछिए, मैं आंसर दूंगी। और अ, अगर आप मुझसे live consultation चाहते हैं और live consultation के लिए मैं आपको बताना चाहूँगी कि यदि आपकी मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं तो आप live consultation लीजिए, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। मध्य प्रदेश शासन का अ, AYUSHQURE APP है, उसके ऊपर जाकर रजिस्ट्रेशन कराइए, अपॉइंटमेंट लीजिए और मुझसे live consultation free of cost में लीजिए। इसी के साथ stay healthy with homeopathy. Thank you.